तो दोस्तो, फाइनली मार्केट में लॉंज कर गया है, Realme 12 Pro 5G Mobile, इस mobile में हमें बहुत ही अच्छा quality का एक camera मिल रहा है, बढ़िया quality का display मिल रहा है इस mobile में, और दोस्तों इस mobile का performance भी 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 आच्छा देखने को मिलेगा. अच्छा game खेल पाऊगी इस mobile के साथ, को एंड तक देखिए तो शुरू करते आज का वीडियो नमस्ते दोस्तो मैं आनंद और आप देख रहे हो आनंद टेक वाल अभी तक इस चैनल को अगर आप सब्सकाइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सकाइब कर दो आभी जान लेते दोस्तो इस मोबाइल में हमे क्या फीचर स्पेसिफिकाशन देखने को मिल रहा है तो इस मोबाइल में हमें मिल रहा है 6.7 इंच, Full HD+, Card, Drive, OLED, पंच वल डिस्पले, मोबाइल में हमें जो डिस्पले मिल रहा है उसका स्कीन रिफ्रेश रेट हमें मिलेगा 120 हर्ट और इसमें हमें 240 हर्ट टास सेंप्रिं र वाला है इस मोबाइल के साथ और गेम के खेलने के टाइम आपका मोबाइल का स्कीन रिफ्रेश रेट ज्यादा होने के वजए से गेमिंग एक्स्पिरेंस भी बहुती बढ़िया होगा लेकिन आप इस मोबाइल को अगर हेवी सानलाइट में यूज करोगे तो वीजिविलि 12 Pro Plus 5G दोनों मोबाइल ही डिजाइन सेम ही है लगभक आसपास ही है दोनों का डिजाइन और दोनों ही मोबाइल देखने में बहुत ही खुब सुरत है अगर आपको Realme 12 Pro मोबाइल के बारे में डिटेल्स में जानना है तो जरूर मेरे चैनल में आप विजिट कर सकते हो और द इतना सस्ता मोबाइल नहीं लगेगा मतलब मिड्रेंज का मोबाइल नहीं लगेगा आपको लगेगा बहुत ही महंगा एक मोबाइल यूस कर रहे हो इसका इंहन्ट फिलिंग्स भी आपको बहुत ही अच्छा होने वाला है इस मोबाइल में हमें मिल रहा है IP65 splash proof design दोस्तों इस मोबाइल का वज़न है 196 gram और इसका थिकनस है 8.75 mm इस phone में हमें मिल रहा है Android 14 operating system Realme UI 5 user interface के साथ मतलब दोस्तों इस mobile में हमें एकदमी latest Android version मिल रहा है और इसमें user interface भी बहुती latest मिल रहा है इसके बज़े से आपका user experience भी बहुती अच्छा होने वाला है इस mobile के साथ चलते हैं दोस्तों इस mobile का बैटरी के तरफ जा लेते हैं इस phone में हमें बैटरी क्या मिल रहा है तो इस mobile में हमें 5000 mm इसका बैटरी 67 watt fast charging support के साथ mobile में हमें जो charging connector मिल रहा है वो है USB type C और इसके साथ दोस्तों हमें इस mobile में type C headphone port ही मिलेगा इसमें 3.5 mm headphone port नहीं मिलेगा हमें लेकिन एक इस चीज मुझे personally अच्छ लगा कि इस mobile के साथ हमें 67 watt charger free मिल रहा है चलते है दोस्तों इस mobile का sound के तरफ sound quality के तरफ देखा जाए तो इस phone का sound quality हमें बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा क्यूंकि इस mobile में हमें मिल रहा है dual speaker Dolby Atmos के support के साथ अभी चलते है दोस्तों इस mobile का security के तरफ security के तरफ देखा जाए तो इस phone में हमें मिल रहा है in display fingerprint sensor और face unlock का facility यह mobile अभी market में 3 color variant के साथ launch हुआ है sub made in blue, navigator witch और explorer red मुझे personally यहाँ पे explorer red color सबसे ज्यादा अच्छा लग रहा है आपको कौनसा color अच्छा लग रहा है मुझे जरूर comment करके बताए अभी चलते है दोस्तों इस mobile का camera के तरफ जान लेते हैं इस phone में हमें camera क्या मिल रहा है तो इस mobile का rare side में हमें मिल रहा है 50 megapixel का triple camera primary जो lens है 50 megapixel का जिसका aperture है f1.8 और दोस्तों इसमें हमें sony imx 890 sensor देखने को मिल जाएगा और यह lens एक OIS lens है मतलब optical image stabilization मिल रहा है हमें इस mobile में इसके वजह से अगर कोई photo उठाओगे वीडियो उठाओगे तो shake होने का probability बहुत ही कम रहेगा और दोस्तों इस phone में हमें flagship level का एक sensor मिल रहा है इसके बज़े से photography और वीडियो ग्राफी के लिए यह mobile बहुती अच्छा होने वाला है आपको अगर photography करने का शौक है तो यह mobile आप चाहो तो consider कर सकता हो कि कोई इसके साथ हमें और दो जो lens मिल रहा है वह भी बहुती अच्छा मिल रहा है मतलब इसके बाद ह हमें मिल रहा है एक 8 megapixel का ultra wide angle lens जिसका maximum viewing angle है 112 degree और उसके बाद हमें मिल रहा है 64 megapixel का periscope lens जिसमें हमें Omnivision OV64B sensor देखने को मिल जाएगा मतलब दोस्तों इस mobile का जो rare camera हमें मिल रहा है तीनो lens ही बहुती काम का है आप अगर बहुत दूर का photo zoom करके उठाना चाते हो तो periscope lens से आप कर सकते हो आपको ultra wide angle lens भी ठीक ठाकी मिल रहा है और प्राइमारी lens तो बहुती बढ़िया देखने को मिल रहा है अगर आप photography का शौकिन हो आपको video उठाना अच्छा लगता है तो यह mobile आप चाहो तो consider कर सकते है अभी चलते है दोस्तों इस mobile का front camera के तरफ, front camera के तरफ देखा जाए तो इस phone में हमें बहुती अच्छा front camera भी मिल रहा है क्योंकि इस mobile का front में हमें मिल रहा है 32 megapixel का front camera जिसका aperture है f2.4 और दोस्तों इसमें भी हमें Sony का sensor देखने को मिल जाएगा मतलब इस phone में हमें camera एकदम जबरदस्त मिल रहा है इस mobile का rear camera से आप 4K में वीडियो शुट कर पाऊगे 30fps में और इस mobile का front camera से आप full HD में वीडियो शुट कर पाऊगे 30fps में आभी जान लेते दोस्तों इस mobile में हमें connectivity का क्या features मिल रहा है तो इस mobile में हमें मिल रहा है 5G, Wi-Fi 6 Dual Band, Bluetooth 5.2 और Dual 4G Volt आभी जान लेते दोस्तों इस mobile का performance कैसा है मतलब इसमें हमें processor क्या देखने को मिल रहा है तो दोस्तों इस mobile में हमें मिल रहा है Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2 processor एक 4NM octagon processor जिसका maximum clock speed है 2.4 GHz और इसमें हमें Adreno 710 GPU देखने को मिलेगा तो दोस्तों इस mobile का performance के बारे में बात किया जाए तो एकदम flagship level का performance देखने को मिलेगा आपको इस mobile में मतलब बहुत ही अच्छा गेम खेल पाओगा आप इस mobile के साथ अच्छा multitasking कर पाओगा लैग free use होगा आपका यह mobile मतलब ज्यादा hang नहीं करेगा lag नहीं होगा और आपका mobile बहुत ही smooth चलेगा और gaming experience तो बहुत ही अच्छा होने वाला है आपको इस mobile के साथ और दोस्तों ज्यादा देख गेम खेलने के तीन storage और RAM variant के साथ launch हुआ है इसमें हमें मिल रहा है 8GB RAM 128GB internal storage, 8GB RAM 256GB internal storage और 12GB RAM 256GB internal storage और दोस्तों इसके साथ हमें इसमें आप 224GB dynamic RAM का support भी मिल जाएगा इस mobile में जो RAM का technology यूज़ किया गया है वो है LPDDR5 और इसमें हमें UFS 3.1 storage type देखने को मिलेगा तो एक हिसाब से बोला जाए तो दोस्तो इस mobile में हमें RAM भी बहुत ही fast मिल रहा है storage टाइप भी fast मिल रहा है तो अभी जान लेते हैं दोस्तों इस mobile का price का है तो इस mobile का जो best variant है 8GB RAM 128GB internal storage variant उसका इंडिया में price है 27,999 और इस mobile का 8GB RAM 256GB internal storage और इस mobile का 12GB RAM 256GB internal storage और प्राइज है 33,999 तो दोस्तों ये mobile आपको कैसा लगा जरूर मुझे comment करका बताईए वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को एक like कर दीजिए अपना दोस्तों के साथ share केजिए और हाँ दोस्तों Realme 12 Pro 5G mobile के बारे में अगर आपको details में जानना है तो आप channel में visit कर सकते हो या end screen में भी वो वीडियो मिल जाएगा तो आज के लिए इतना ही नेक्स वीडियो में फिर मुलाकात होगा बाई